नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Naveen Roy Vlog में। दोस्तों, Hindustantimes का एक एनुअली लीडरशिप समिट होता है जो कि अभी हाल ही में हुआ है। और आपको बता दूं कि इसमें बहुत सारे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, चाहे पॉलिटिक्स से हो या फिल्मी जगत से हो, उनको बुलाया जाता है। इस बार पॉलिटिक्स से तो बहुत लोग आए थे उस, और बॉलीवुड से विशेष मेहमान सुपरस्टार अक्षय कुमार और सुपरस्टार अजय देवगन को बुलाया गया था और दोनों का एक साथ इंटरव्यू लिया गया था। करीब एक घंटे का इंटरव्यू लिया गया था सोनल द्वारा और बहुत ही सोनल ने बहुत अच्छी तरह से इंटरव्यू लिया उनका और उन, उन लोगों ने बहुत अच्छी तरह से जवाब दिया है। तो इंटरव्यू के दौरान बहुत सारे बातें आई है और बहुत सारे बातें रिवील भी हुआ है, बहुत सारे आने वाले फिल्मों के प्रोजेक्ट के बारे में बताया है, एक दूसरे के फेवरेट्स मूवीज़ के बारे में भी शेयर किया है। ये सब आपको ज़रूर बताएंगे और प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि, ताकि आपको जा, पूरी जानकारी मिल जाए। ये छोटा सा वीडियो है और प्लीज़ ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एंड तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले तो उनसे पूछा गया था, उनसे पूछा गया कि कॉर्पोरेटिव बुकिंग क्या होता है। तो कॉर्पोरेटिव बुकिंग आपको बता दूं कि कई सारे फिल्मी प्रोड्यूसर हो गए या एक्टर हो गए, वो, वो फिल्म को चलाने के लिए पहले से ही काफ़ी सारे टिकट्स बुक कर लेते हैं ताकि उनको ओपनिंग दिखे कि हाँ हमारा ओपनिंग बहुत अच्छा हुआ है। मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा एक्टर्स का, अगर आप समझ गए हो तो अ, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो। तो ऐसे कॉर्पोरेट एक्टर्स जो कि है और जो बुकिंग कराते हैं और अपना फिल्म ज़बरदस्ती कलेक्शन ज़्यादा दिखाते हैं। तो अक्षय कुमार और अजय देवगन का कहना है कि अ, हमें तो कोई मतलब ही नहीं है इन सब चीज़ों से, अगर ऐसी होती तो हमारी, अभी देखिए अक्षय कुमार की इतनी सारी फिल्में आई है, वो हर साल तीन चार फिल्में बनाते हैं, तो अगर मूवी अच्छी है तो ही चलती है, नहीं चलती तो बिल्कुल रिजेक्ट हो जाता है। तो हम तो ऐसा बिल्कुल नहीं करते हैं। और अजय देवगन का भी यही कहना है कि वो भी दो से तीन मूवी हर साल ले ही आते हैं, तो वो भी, वो भी ऐसा बिल्कुल नहीं करते। उन्होंने कहा कि हमें कॉर्पोरेट बुक, बुकिंग से कोई मतलब ही नहीं है। फिर एक, एक दिलचस्प चीज़ आता है कि उम, उनसे जब रैपिड फायर राउंड में पूछा गया कि ऐसा कौन से एक्टर है जो पॉलिटिशियन बेटर कर सकते हैं और ऐसा कौन से पॉलिटिशियन है जो बेटर एक्टर बन सकते हैं। जब पॉलिटिशियन, जब एक्टर की बात कही तो अक्षय कुमार ने रितेश देशमुख का नाम लिया कि वो बहुत अच्छे पॉलिटिशियन बन सकते हैं और हाल ही में उन्होंने एक पॉलिटिशियन पार्टी ज्वाइन भी किया है। तो सोनल का ही मानना है कि बहुत, बहुत अच्छा चॉइस है आपका। और रिपोर्टर सोनल ने ये पूछा कि अब पॉलिटिशियन कौन सा है जो बढ़िया एक्टर बन सकते हैं, तो उन्होंने अरविंद केजरीवाल का नाम लिया। अब समझ लिया अरविंद केजरीवाल का तो वैसे ही वो हमेशा कंट्रोवर्सी में रहते ही है और सच बोलते हैं या झूठ बोलते हैं आपको ही पता होगा।
अब मेन बात मैं, मैं बताने जा रहा हूँ कि उन्होंने बताया कि अक्षय, आप दोनों, अक्षय और अजय, आप दोनों एक दूसरे से को इतने सालों से जानते हैं, ऑलमोस्ट एक साथ आप दोनों ने करियर की शुरुआत की है, एक साथ करियर की शुरुआत की है, एक्शन फिल्म से शुरुआत की है, फिर कॉमेडी फिल्म भी आप दोनों ने किया, सीरियस ड्रामा किया, सोशल मूवीज़ किए और एक साथ मूवी किए हुए अब काफ़ी समय हो गया, क्या आप एक साथ कोलेबरेट करना चाहेंगे? तो अजय देवगन ने कहा कि हम ज़रूर इस बारे में सोचेंगे, फ़िलहाल अभी कहना थोड़ा जल्दबाजी होगा, लेकिन हाँ इसके बारे में सोचूं, सोचेंगे। अजय देवगन ने ये भी कहा है कि मैं डायरेक्ट करना चाहूँगा, कि मैं फिल्म को डायरेक्ट करूँगा और अक्षय इसमें एज ए लीड रोल के में काम करेंगे। तो रिपोर्टर सोनल का रिएक्शन बहुत ही बढ़िया था कि वाह ऐसा होगा तो पब्लिक ऑडियंस जो फैन है आप दोनों के बहुत ही एक्साइटमेंट होंगे। जी हाँ, हम मैं तो मैं खुद एक्साइटमेंट हूँ, मैं इन दोनों का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ नाइन्टीज़ से, मैं एक नाइन्टीज़ किड्स हूँ और एक नाइन्टीज़ किड्स एक इमोशंस है नाइन्टीज़ किड्स के, akshaykumar ajaydevgn, Salman, Shahrukh, Hrithik, ये सब एक इमोशंस है हमारे लिए। हम चाहेंगे कि ये दोनों मूवी लाए और एक धमाकेदार कमबैक हो, स्पेशली अक्षय कुमार का। और अक्षय कुमार से पूछा गया कि क्या आप Hera Pheri 3 ला रहे हैं, इतने सालों से बातें चल रही है कि बनेगी बनेगी बनेगी, तो अक्षय कुमार ने मजाक के अंदाज में जवाब दिया है कि जब प्रोड्यूसर का Hera Pheri खत्म हो जाएगा तो हम Hera Pheri शुरू कर देंगे। फिर उन्होंने कहा कि जी मैं मजाक कर रहा हूँ और हाँ Hera Pheri हम शुरू करेंगे और फिर मोस्ट प्रोबेबली संभवतः अगर सब कुछ सही रहा तो 2025 में हम इस मूवी को शुरू कर देंगे, यानी कि Hera Pheri। तो Hera Pheri 2025 में पूरी पूरी संभावना है कि शुरू हो जाए, 2026 तक रिलीज होने की पूरी संभावना है। तो ओवरऑल पूरे इंटरव्यू में दो बड़ी खबर आई है, एक अजय देवगन के साथ अपकमिंग फिल्म अक्षय के साथ, और Hera Pheri 3 तो कंफर्म हो चुका है। उन्होंने कहा है कि अभी welcome 3 कर रहे हैं, welcome 3 complete होने के बाद फिर Hera Pheri 3 में लग जाएंगे। बहुत ही बड़ी खबर है ये, बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ आ रहा है और होप्स हो कि अक्षय कुमार की लाइनअप अब कुछ सही दिख रहा है। अब बस किसी तरह से स्काई फोर्स हिट हो जाए, अगर हिट फोर नहीं भी होता है कोई बात नहीं, उसके बाद लाइनअप बहुत ही गजब है, हाउसफुल है, welcome है, फिर Hera Pheri 3 है, बहुत सारे ऐसे फिल्में हैं जो आने वाली है और कमबैक करने वाले हैं। इन अक्षय और अजय देवगन के इंटरव्यू का review था, आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए और ऐसी मज़ेदार sports and Bollywood updates, film updates के लिए हमारे साथ बने रहिए। और तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।